आखिर वो चोर है कौन आज तक वो किसी को दिखा नहीं और वो पूरे स्टेट में लूट कर तबाही मचा रहा है इस राज्य का ग्रेह मंत्री हूँ मैं इसलिए मैं तुम्हें फूल पावर देता हूँ उसे गिरफतार कर इस फाइल को प्लोज करो और पहली चूरी हुई जुलाई में पांच को हुई आध सुबह ही आपने टीवी पर उसके बारे में इंट्रव्यू दिया है तुम्हारा अंदाजा साही होगा यह कैसे हो सकता है प्रूफ करो मेरा अंदाजा कभी गलत नहीं होता अगर है अगर यह सुपर रंदाहा इंदाओ स्वियो कि एंदा भी कि एंदाओ प्रुब स्वियो कर दो कर दो कर दो कर दो हाई पार्टनर मैं जानता था तू मुझे फोन करेगा पार्टनर अबे कौन है तेरा पार्टनर तू ही है मेरा पार्टनर अरे तुने चोरी में मेरी वदद की तो पार्टनर हुआ न तेरा हिसा भेजू क्या पार्टनर तो मुझे अपना पार्टनर बना के बहुत बड़ी गल्ती कर रहा है वो क्या है कि जब तुने मेरे हाथ में गोली उतारी थी उसी वक्त तुमेरा पार्टनर बन गया था एह, अगर मैं तेरा पार्टनर नहीं होता न, तो बंदूग की गोली सीधे तेरे सीने में उतार दी होती, मैंने उस गोली को जान बूज कर तेरे हाथों पर नहीं चलाई होती क्या बात है पार्टनर, आक्चुली तुझे मेरे बारे में कुछ पता नहीं है एए एए चोरी करना तेरा प्रोफेशन नहीं है तू तो ये मज़े के लिए कर रहा है क्यूंकि किसी को चैलेंज देना तुझे पसंद है ना कुछ नया बोलना पार्टनर नया बोल तेरी बॉड़ी मेरा मार सह नहीं पाएगी किसी पिटी बात मत कर कुछ नहीं बोलना नहीं एए एए तेरी बातों में मुझे ओवर कॉन्फिडेंस नजार आ रहा है तुझे कोई पकड़ भी नहीं पाएगा ये सोचना भी मेरे पार्टनर ये तो मेरा स्टाइल है तो कुछ नहीं बात बोलना तु मेरा एकदम करक पार्टनर है मगर एक बात हमेशा याद रखना पार्टनर तु मेरे कितने भी पास रहे लेकिन मुझे कभी पकड़ नहीं पाएगा तु मुझे बहुत परेशान कर रहा है तुझे अरेस्ट किये बिना मुझे चैन नहीं मिलेगा कैसे करेगा पार्टनर मैं किस तरह रहता हूं तुझे पता है नहीं पता है मैं कहां रहता हूं पता है नहीं पता कल मैं किसके घर पर चोरी करूँगा पता है नहीं पता और मैं कैसा दिखता हूं यह पता नहीं पता लूजर लूजर मेखना पापा आप यहां बस बेटी घर में बात करने वाला था लेकिन तुम आज कल बहुत बिजी रहती हो ना क्या बात है बोलिए वो तुम्हें देखने के लिए एक लड़का इंडिया आ रहा है दीदी मैंने तो पापा से कहा आप इतने जल्दी शादी नहीं करना चाहती लेकिन क्या करे मेरे भिलाइन क्लियर होनी चाहिए ना इसने मैंने ही शादी करवाने के लिए कहा पहचान वाला है अपने शहर का है और देखने में बहुत हैंडसम भी है तुम इतना सीरियस क्यों हो रही हो अगर तुम्हें पसंद नहीं आया तो कोई और ढूनेंगे कम से कम एक बार जाकर उससे मिल तो लो बेटा यह देखो लड़का बहुत अच्छा है तरेन में ही दुलहन की परीक्षा बिलकुल नया तरीका है ना इसलिए पैरेंट्स ब्लैक मिल करते हैं अहां अच्छली यह उससे तो बेटर है सबके सामने कॉफी पकड़कर वेटर की तरह खड़े रहना मुझे पसंद नहीं है फर्स्टाइम वाट आई मीन दुलह की परीक्षा हां इस तरह से तो फर्स्टाइम ही है एक्शली मुझे सिंपल मैरेज ज्यादा पसंद है सच मैं मुझ अच्छी इतनी जल्दी शाद ही नहीं करनी है इसलिए मैं तुम्हारा नाम ही नहीं पूछा और आसे ही चली आई रंगा हाँ मैं नेम इस रगनाट अनी प्रोब्लम इस दुन्या में मुझे सिफ एक नाम से नफरत है रंगा क्यों वो मेरा एक्स बॉइफ्रेंट है कि एक नमर का नीच चर्थ कमीना एंट्रेस्टिंग कर सकते हैं इसे कभी ओफ ने कर सकते हैं इस फॉर्स्ट मीटिंग एप्रिल फॉल्स टे तुम्हारी मां को पता चल गया है तुम घर से भाग आई हो तुम्हें पूरे शहर में ढूनने के लिए आदमी भिजवाए हैं हब आप अब आका उसका नाम आदम है वो कावरी नगर में रहता है हमारा कार ड्रैवर है सब्सक्राइब इस आपने ही रो के बार में बोल यह रही है है तो प्यार करती है आए आत्म Baghan कहार मेरे लिए टैंक फुल ब्लड से भर दिया है गाड़ी में टैंक फुल कर दिया है मड़ा तू कुछ कर ना यार प्लीज तू इससे प्यार करती है सीरिसली अचा ठीक है चल चलो अभी हम यहां पर है सीधे गए तो मैसूर उड़ाएगा राइट गए तो राजर राजिश्वर अगर तूने उसका प्लान फॉलो किया तो वो कच्छू कनक रत्नमा तुन दोनों के टुक्डे टुक्डे कर देगे कौन है यह मेरा फ्रेंड है उसलिस फेलो अभे आदिमो तू इसका प्लान सुनकर आगे बढ़ेगा तो ऐसे कुछ नहीं होगा लेकिन तेरे लेकिन तेरे यह हाथ सलामत नहीं रहेंगे कौन है यह मेरी फ्रेंड है तो फ्रेंड के जैसे रहो जासते ओडने का नहीं एक दूंगा ना अकर ऐसा है तो तुम्हें कोई अच्छा एडिया दो ना मैं आइडिया देने के लिए आया हूँ एक सूपर आइडिया देता हूं एची तो अच्छा ने भी बताया था तुने आर्च के बारे में बताया था पक्का बताया था अच्छा अंदर से जाना एक का देखा तुम चीटिंग कर रहे हो तेरी शादी हुई नहीं और तू दूसरे की शादी के लिए आइडिया देने हैं एक तेरे जैसे बगबग कर रही थी उसका गला दबाके मार दिया मैंने दूसरी इसके खामोश थी उसे कोई में लेकल दिया तू ज्यादा बात कर रही तो मैं तुस्से भी शादी कर लेता हुआ जा रहा है नहीं यह भाग करने वाली यहां गुंडे कभी भी आ सकते हैं चेजिंग शुरू हो सकती है और तलव सबस्क्राइब करें लेकिन कोई भी गुर सकता ना इसके जैसा जो हो अहां हो कि अ कहां जीब आधमी है अरे सुनना कहां जा रहा है तू अब्ध हलका होने जा रहा हो तू भी साथ आ रहे क्या अधा शादी कह प्ला लीग हो और सुनकर मेरे पहली लीक हो चुकी है ची उस दजार कर रही थी अपने ड्राइवर से कहो कि गाड़ी तेज़ चलाए नहीं तो यहां इस ड्राइवर के साथ शादी नहीं सुहाग रात भी अच्छे से हो जाएगी अगर ऐसा कुछ हुआ तो वहां कोई जिंदा नहीं रहेगा तब मेरे साथ टश में रहो मैंन के साथ रहक यहां पांग खांग खांग तुझे मेरी तरह बाग काराना चाहिए था ईसे लोड़क काराना जरूरी था यहां चल्वाग भाग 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 तो सब्सक्राइब करो ना है अपने लीडर को फालो करो ना मुझे शोटके जा रहा हो इस तरह तरह इसके साथ भाग रहा है कि पूरी जिन्द की भाग रहा है इसके साथ बहुत ही मज़ा आएगा इस तरफ बहुत है जान अपनी आइटम को बोला इस तरफ जाओंगी और तू भी इसकी बात मेरी बात तो सुन इस तरफ गये जाओ भागो भागो ゲे जा ओए जखा लाए नहींड सोल्ड हैं situación यह टेमव इस चलो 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 चॉलो चलो कम एक ऊजंत कुरमेदेर तव थे बैटा मंल सुत्र लाए क मनल सुत्र किया SHの कमीने सुझे तरण काहा मंगल सोतर मांगने पर लात्की में लाई है मंगल सोतर अबे डबाल रहे यहां क्या कर रहे हो हाँ अरे शाधी उधर हो रही है आजाओ चलो रपना मात तुम यहां खड़ी क्या करें चलो रहा है तुमी जाओ सिवेठी जाओ संद्गे में पांगोनचा बदल्रचा अंपनारी जाओ स्याल मैं आदे-जाल श्व्लाह बेजि और वरन जाण आजो पामना जास के आधा बनागोना है कैसा लगा यह यह क्या मैं मैं तुम ही इंफेशन देकर अब तुम ही साधी करवा रही हो क्या लिए किया यार तुझे शादी करने के लिए यहां आने की क्या ज़रत थी किसी भगवान के फोटो के सामने हार पहना कर साथी कर सकता था तो कर अगर तुसे कोई पूछे कि तेरी शादी कैसे हुई तो तु कहना कि बहुत बड़ी स्टोरी है कहानी में बहुत फारिंग हुई टामिंग जंपिंग जना सोच की सुनने वाले को कितनी किक लगए क्या अगर पकड़ी जाते तो जान चली जाते एच्छी आपने जो किया उस वज़े से मेरी इच्छा पूरी हो गई ठैंक्स भया मुझे मस्ट किक मिल गई अग्वान की क्रपा से तुम दोनों को किक की प्राप्ति हो अस्तू स्वागरात स्वागरात इस एमेले कनक रतलम्मा को तुने रोड़ पर कुट्टे के जैसा भगाया है ना पर एक बात याद रखना तू खुद मेरे पास आकर मेरे पैरों में नहीं गिरा तो उन अंग्र वमारी पसंद के लड़के से ही शादी करना यह कोई कानू नहीं क्या तुम कर रहे हो फैमिली बलात का रारेंज अत्या चार गेडा आट क्या समझीती मैं ऐसा बोलूंगा ऐसा केरेक्टर मेरा नहीं है ना कौन है यह आदमी अपने केक के लिए दूसरों की जान जोखे में डाल सकता है यह आपको अभी जाकर पता चला पिछले तीस सालों से मेरी उसकी दोस्ती है बस उसे किक मिलनी चाहिए उसके लिए उसके लिए कुछ भी कर सकता है श्यता है वाव वाव वाट अस्ट्रेंज क लेकिन फैर से उस आदमी से मुलाकात हो ही गई वो भी मेरी बहन की वज़े से ही क्या कह रही है तो यह सादमी से प्यार करती है हाँ ए बहुत बड़ा पागल है यह कहां मुलाकात हो इससे दूर से देखकर प्यार किया है अब तुझे मेरी हल्प करनी है नहीं तो मैं अपन करने के बाद एक ही महीने में बड़े-बड़े मोबाइल कंपनी के साथ तुम ने हमारी कंपनी को कॉम्पिटीटर बना दिया वेल डैन मैं काम चोड़ रहा हूं से बहां बट वाई तुम जैसे टैलेंटेड आदमी को यह कंपनी नहीं छोड़ना चाहती बताओ तुम्हें क्यों से क्या है किसी चाहिए और आप चाहिए है अपे बात हुं उननिये कैया अचा नहीं से कि लिए तुम्हें मेरे बारे में पता है क्या हां पता है चाहे एक लिए किसी भी जान जोक्ना सब किसी दूसरे के प्लान को अपना प्लान बता कर चीश्टिंग करते हो करेक्ट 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 में एक अदमी का गला पकड़कर तो वसे नदी में डुबा दिया यह भी मुझे पता है कुरेक्ट करेक्ट मुझे तुम्हारी healthy अरे वह तुम भी कर देता हूं तुम बोलो जानू अगर तुम्हें उससे टार था तुम उससे डारेक्ट आके कहना चाहिए था ना बीच में कबाब में हट्डी कहां से आ गई अले मेरी जान तुम कितनी अच्छी लड़की हो तो फिर तुम इस मेंटर से कैसे प्यार कर सकती हो हां बोलो अपने के लिए मैं सामने वाली की जिंदगी से भी खेल सकता हूं जब मैं चूटा था ना तो अपने फ्रेंड अधिमों को स्विमिंग भूल में धक्का देकर मार दिया था मैंने अभी तक उसकी बॉड़ी भी नहीं मिली है यह नहीं बताया तुम इसे जमाग एक दम पागल है क्या है कि एक लड़की के प्यार में पागल हूं है और उसके साथ शादी करने का डिसाइड कर लिया मैंने किस बदनसी तो तुमारे लाइफ एक दम सिटल लॉव यू ए लेसन वान टू थ्री ब्लास्ट नहीं वह मेरा है तुम्हें अपना प्यार सेट करने के लिए कहा तो तुम्हें अपना ही प्यार सेट कर लिया मैं क्यों पढ़ूंगी उसके पीछे हां तु जानती नहीं है वह बहुत कर देगा अब यह नाटक बन करो यह सब तुम्हारा डर्टी ड्रामा कर रही हूं तुम्हें चाहिए था ना अब देख मैं क्या करती हूं मेरी बात नहीं मानेगी तो पश्टाएगी वह अपनी मीठी-मीठी बातों से तुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है समझी मुझे फ कर एक कर ना हमने हुआ उंकन बताए मुझे मुझे है वच थे प्लीज प्लीज पर सस्टां कवा इस कोई अपने देर घूरता रहेगा तू मुझो खोल भाई अब तो अपना मुझो खोलो मराठी में बात कट मला मराठी मा इतना है अब बोल तो रहा था बस इतनी ही आती है इसकी मौत का गाना बजा रंगवारस भीगे चुनरवानी रंगवारस यह क्या कर रहा तो तुने गाने के मैंतर पर मैंतर पर तो ने उस दर्टी को आई लवी के वोला मैरी मर्जी पूछने वाला तू को आने पर लड़की बहुत अच्छा है तेरे लागे के लड़की है क्या है सीधे से बात कर समझा क्या है चानता निया मैं कौन हूं मुत्तु माधपा कैसे मर्द हो तुम यह सब मिलकर तुम्हें मार रहे है और तुम इसका पैर पकड़ रहे हो ची शरम नहीं आती कहीं का इस कमीने को तुझे मारने के लिए पंद्रा हजार पर दिये थे भाई वह आपके सेकंड सेट अप के लिए एजस्मेंट किया है आपके यू तुझे मारने के लिए चाकुल आई थी यह भी किसी काम नहीं आई भाई उन लड़की से सुना रही है और एंजोई क्यों कर रहे है मुझे तो लगता है यह पागल है मुझे भी लगता है अब इसको मार के क्या फायदा पैसे तो मिल गए अपना टाइम के चल रहे है निकल निया से तहार उट गई पीकार में टाइम एस्ट हो गया तो सुना भे तिया हुआ कब पढ़ गया क्या हिसाब बराबर ने हुआ है हिसाब करेगा हम अब मेरा चेहरा क्या देख रहे हो जाओ मारो उसे चोड़ा ले अब क्या है मैं तरी स्कीम तेरे हाथ से मैं मार खाता और इसके बाद मैं हॉस्पिटल में भड़ती हो जाता तो उस लड़की को मुझसे सिंपेथी हो जाती और वो मेरे प्यार में पढ़ जाती और ये बात मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं कैसी लगी मेरी बंपर स्कीम बहुत अच्छी है अब पर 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 कहां जा रहे हो उस लड़की के सामने मुझे इतना मारा तो उसे वापस कौन बुलाएगा तुम्हारा पाप कर रहा है मैं जानना चाहता हूं कि वह कौन है है तो सब को गधे कितरा दो रहा है यह जरूरी में अभी तो यह जरूरी है कि है के कम लग रही है यार आस तो तु बेरे हाथ से गया बटाप प्लीज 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 यह सब देखकर तुम मेरे प्यार में बिल्कुल मत पढ़ना है प्यार तुम हो तू कहो कुछ भी कहो मुझे सब चलेगा मैं सिंसेरली तुम से प्यार करता रहूंगा नहीं तो फिर के कम हो जाएगी ऑके स्थिच व hoping oh स्विड कुमाज सानु कमाएढ कमार कमंा आगे लुख स्विष्टां कामान एडियाट kalo शुख सूप अहीं अध बहु़ां बगनेएड प्लीज यद करता तานब कंता प्र épisode यह कुछ फॉट यह हो हुड यह मत करना अंदर सिफ आप एक आदमी थे अगर उन लोगों के पता चल गया ना तो आपके चेरे का नक्षा ही बदल जाएगा तुमने कुछ आप क्या लाइन मारने जाएंगे आपके अंदर का काम अगर मा को पता चल गया तो चपल से मार खाएंगे वह तब तुम बाहर जाके बाद में करना पहले से लेके जाओ चलो बेटा यह हुई ना बात इस इस प्लेस प्लेस पो बिरियानी मैं यह अकसराथ ही रहती हूं बहु किसने डाल दिया यहां का कुक कॉन है नास्ते मेड़म वो मैं हूँ यहां नाया जॉइन हुआ हूँ वराएटी रहें कि सोच कर बनाई कैसी लगी आपको तुम मेरे पीछे चली आती हूं क्या तुम उसे प्यार करती हूं मैं तुम्हें फॉलो कर रही हूं हूँ मैं तुम्हारे अलावा किसी से भी प्यार करोगी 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 तुम्हारे अलावा किसी से भी प्यार क वह प्रवार करोगी तुम का नाम क्या है आपका नाम क्या है हाल्वा राज हाल्वा लव यू अलव यू लव यू तू हाँ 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 क्या किक दी तुन्हें अब जरा देख मैं तुझे कैसे किक देता हूँ अब इस अब इस अब इस अब इस अब इस अब इस लड़की को देखा तो उसे परशान किया तुझ में ऐसा क्या है जो लड़की तुझे प्यार करेगी है सब्सक्राइब करने के लिए तुम मुझे यह बता कि मेरा कौन सब्सक्राइब मामल इंसान नहीं है आपको पता है आपके एक लुक से लड़किया बेहोर शोकर गिर जाते हैं अभी सापका नौकर बन जाता हूं उस लड़की के बारे में आप जो सब्सक्राइब करेंगे उठा लाएंगे जवान को ऐसे रहना चाहिए आप तो पता है सर उस लड़की के लिए बहुत सारी लोग कॉमपडिशन में है इस कार में भी किक मिलेगी क्या सब्सक्राइब बाइक पर ले जा रहें आप लड़की को और अचानक आपने एक जोरदार ब्रेक मारे विली विली सूपर है यह बाइक तो तुम्हारी है क्या मेरी है फिर तो ठीक है तुम कैसे जाओगे मेरे पास कार है ना किसकी दोस्त आपकी है कैसी लगी बाइक एक दम कमाल है सूपर कम से कम हंड़र्ट की स्पीड पर मेंटे कोई भी नहीं है जो मेरा कुछ बिवार पाए का घुसा पड़ा है तुझे बजाने के लिए कोई दूसरा किस ने नहीं दिया और लाइसेंस घारी मेरी नहीं है तो लाइसेंस कहां से लाओंगा से लाओंगा अरे तिरी तो अरे फिर से लग्या अरे उठ उठ जल्दी उठ आरे सर मैंने कुछ नहीं किया आप नहीं मार दिया सार इसे मार मार कर पुलिस टेशन लेकर जाओ जोड़ता हूं जो मैं मांगूंगा मुझे देगा बिल्कुल दूँगा सर आप मांग के तो देखिये बस तुम चिंता मत करो मैं उसे जहन्नुम में से भी ढूंड कर उसका कचुमर बना दूंगा नमस्कार साहर मैं आपके लिए वेटिंग और आप मेरे लिए पुरा गाउ सर्चिंग मेरी एक बहुती चोटी सी इच्छा है सर बस किसी भी केस में फिट होकर दो दिन पुलिस स्ट सब्सक्राइब करने के लिए मजबूर कर रहे है यह बात है इसमें केस क्या है सर अगर केस बनाना तो ऐसा होना चाहिए कि जमानती नहीं में बहुती खतरनाक तरीके से मुर्डर हो गया लिख लीजिए सब्सक्राइब करने के लिए राइफल रेड़ी करो लाठी में जल्दी से मिर्ची पाउडर लगा कर तयार करो आजाओ सब लोग जल्दी से आजाओ मैं कपड़े उदा लिए तुम रहते का आड्रेस मत पूछे मेरा सर मेरे पिताजी जहारे तो मों मत पूछे सर प्लीज स कहा है मेरा बैटा कैसे बेटे को पैदा किया तुम्हें अभी तक तुने केस नहीं बना यह चोटा केस नहीं है छेड़ चाड़ वाला है चेड़ चाड़ का हो या भीड़ भाड़ का हो जहां मिलता वहीं अधिन काउंटर करना अधिन काउंटर का अरे तो उसी का बाब है जत उताती रंगा निकल बाहर निकल बाहर यहां चुपा बैटे नहीं देखे बेटा तो मेंटली था बाब नबल मेंटल है अहां क्या कर रहां प्ले स्टेशन के अतबागि रिहां आर निकों ने तैनने माथ सुटे है आम यह रिफ ने एक है cotton आटे-आर थे रिफ्वर 2.2 हाच के मारा हम यह मनीच्पाफ वार इसंवलinka ज़three पापा बूलाओ अपने बेटे को जान से मार देगा क्या यह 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 उसे पर अबरना पता गिर गिर गया नहीं इसे नहीं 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 गोली चला दूगा गोली नहीं जाए पाप बेटों ने तो मुझे कहीं का नहीं जोड़ा पापा अब वो हो रही मेरी गर्फ्रेंड मैं मैं उसे बात करता हूं बेटी बाप बेटे को इस तरह दारू पीते देखकर तुम घबराओ मत मैं ज्यादा दिन तक जिन्दा नहीं रहूंगा मुझे कैंसर है हाट कैंसर है बेटी बसकाल या परसोता कि मैं रहने वाला हूं इसलिए इसलिए जब तक मेरी जिन्दगी है बेटी मैं मैं खुल कर जीना जहता हूं डबक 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 पाप ऑर एक्टिंग मत करो नहीं तो पकड़े जाओगे बड़ी खिलाडी है तुम आ देखकर पापा एक खम और इस बोशनल हो गए थे बग के लिए ग्लास जूस जूस बेटे के लिए एक पैग यह एगं में अच्की देख के यह यह भड़ी पाप बड़ एक्तर आए यह डरा करका मेरे फोलिके अद इन सताल दें के मेरे प्यार में पर जाना प्लीजम हम यह बागवान क्या हे सान है डाल ले कि अनुछ भाद में ले बाद में ले जान चाएर्ण स्लीच तो झालर में इस आड्रेस पर पहुंचा दे ना वह गुष भाइश फार पड़ा इस तो तुम ने लो नो दोनों नो बाप बेटे को ड्रॉप किया होगा अचली वेट मैं गास करता हूँ ड्रॉप नहीं किया होगा अमाराइट पापा वन मोर पैक प्लीज मम्मी बनाएगी पैक पागर पागर फामिली है इन्हें यहां लाने के लिए थैंक्स बेटी बेटा कीकू तुम्हारा स्लीपिंग पैक तयार है पीलो बेटा पीलो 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 बहुत अच्छी इसके बिना यह दूद भी नहीं पीता है इसकी वजह से मेरे पती भी खराब हो रहे हैं इसे पागल समझू लेकिन यह पागल नहीं है कोई काम नहीं जानता हो ऐसा भी नहीं है एक दिन मेरे पास आकर बोला मुझ का शुक्रिया आदा किया मगर अगले दिन आकर बोला मैंने काम छोड़ दिया है मैंने वज़ा पुछी तो किक नहीं है कहा इसकी शादी करवा कर इसे लाइफ में सेट करना चाहती हूं लेकिन इसके बारे में जानकर इसे कौन लड़की देगा हम कहीं उनसे लड़की न मुझे यह बिल्कुल पसंद नहीं है तो इसे तुम घर चोड़ने के लिए क्यों आ गई हां मुझे तो वह बिल्कुल पसंद नहीं है तो मैं उसे इस तरह से फॉलो क्यों कर रही हूं आइक और आपको किसी इंसान पर यह तो गुस्सा होगा या फर प्यार होगा और मुझ मैं तुमसे सब्सक्राइब कुछ कहना चाहती बाktाव मैं किसी का मंडर करना हो तरमना वे सकते कर तो देख सर काठंके तुमने गुझ निंगा ना मुझे यही याशा हर बार मुझे आसा क्योंके होता है क्लीनिंग कर रही हूं डिस्टब मात करो बात क्या है वो बोलो माइड लक्स ब्यूटी तुम्हें देखता हूं तो चिकनी चमेली गाने की एक दम करीना जैसी ब्यूटी फूल लगती हो तुम्हें इतना ज्यादा काम करने की क्या जरूरत है कितना मेहनत कर रही हो तुम यह पेट यह बटला मैं तुम्हें कोई खुशी नहीं दे पाता हूं मेरी बात मानो आज तुम्हारी जैसी जवान ब्यूटीफुल लड़की को कोई हैंसम जवान से शादी कर लेनी चाहिए और सुनों कुलू मुनाली जाके इंजाए करना गया काम से अब तो कुछ भी करके इसका मर्डर ही करना पड़ेगा क्या करूं क्या कर आइडिया दूद में पोईजन मिला कर वही सुसाइड नोट लिखी है ऐसा लिखूंगा मुझे बहुत पेट दुखता है दर्द सह नहीं पा रहे हूं जिन्दगी से परेशान हो गई हूं इसलिए जहर पीके मर रही हूं वह जहर वाला दूद पीदे ही तड़ा तड़ब के मर जाएगी और उसके बाद पेड में रस्षी बानके उसे यहां तक लाके उसके सर को रस्षी में फासा के और ऐसे पीस कहा ह्लों करनेशन हमार यहां करनेशन करने गदर में किकु लड़की सूपर है तुम्हारे लिए थोड़ी ज्यादा है यह पकड़ा यह पैसा तुम्हारे डॉनेशन के लिए थैंक यू हुआ है तो मुझे कुछ बोलना चाहती हो और मैं तुमसे कुछ सुनना चाहता हूं क्या बोलू आ लव यू कह दो ना जाने मन तु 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 तो रोज भी पुराना तरीक है आजमा के मुझे पढ़ाना चाहते हो मैं परिशान हो गए तुमसे कितनी एक्स प्रिशान सब्साइब द्रशब दो अड़ी पेसे प्यार संद नालग बात और तुम मुझे बहुत पसंद में बहुत से लोग पसंद आते हैं पर प्यार से होता है बाय्य यह भी बात है पसंद करना और लव करना दोनों अलग अलग बात है इसने तो मुझे इंद्ध कर दिया मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूं पसंद करना बिल्कुल पसंद नहीं आया तेरी वजय से मैं इतने दिनों तक हॉस्पिटल में रहाँ छोड़ूंगा नहीं तुझे अरे यह कुकू कौन सी भाषा है समझ में नहीं आ रहा है तुम्हें भाषा आया नहीं आये तुम्हें लिखना होगा पढ़ना होगा भाई यह लैंग्वेज तो हम कैसे भी सीख लें बम लगा देंगे देंगे उसके साथ इसे भी लगा देंगे यह तो ही है वैसे बहुत लगेंगे नाव प्राब्लम दस लाग एडवान टिन लग्स फोटो नहीं चाहिए मैंने तुझे जब फोटो दिया था वह फोटो तो ब्लैक और वाइट था तेरे पास कलर फोटो कहा यह उसका कलर जिरॉक्स है कलर जिरॉक्स करवाया और यह बात तुझे पहले बताना चाहिए था ना कुछ भी करके ख़ब कर देंगे लगता इस बार उसके काम तुमाम हो जाएगा हाँ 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 कीज पी साथ में है पहले से लेकर भागना है अरे यह गाली लेकर कर आ जा रहा है बॉम लगा दिया क्या अब दस लाग देकर उसने खुद अपने नीचे बव लगवा लिया पीछा करो तू मुझे कबाड़ वाली बाइक पकड़ा कर फुद फर्स्ट क्लास एसी वाली गाड़ी में घूम रहा है चल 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 जल्दी कर नीचे उतार चल अभी निकल ले चल निकल निकल रहा है कि नहीं खुद भी काला है और सफेद गाड़ी में बैठ रहा है अब जब मैं ड्र पुलिस वाले को बॉम से उड़ाएगा तू सर मैं नहीं अब मैं तेरे नीचे बॉम लगा कर तुझे सीधे चांट पर पहुचा दूंगा अगर किसी के बच्चे लाइफ में सेटल नहीं होते तो पैरेंस चिंता करने लगते हैं लेकिन आप है कि उसी को सपॉर्ट करते रहते हैं आप ही बताईए आंकल क्यों इतना वह कॉन्फिदेंस है आपको उस पर वो मेरे जैसा नहीं है बेटी इसलिए हां एक्चुली मैं बच्पन में इंजीनियर बनना चाहता था हाला ठीक नहीं थे इसलिए बैंक में काम करना पड़ा जो मुझे पसंद नहीं था बहुत पैसा कमाया फिर बना मैनेजर सेटल हैपी सक्सिसफुल दिन भर तो ठीक रहता हूं लेकिन रात में दर्द सताने लगता है मैं जो करना चाहता था वो मुझे नहीं मिला ये बाते मुझे कचोटती है हर आदमी जीवन में कुछ मिस करता है वही मेरे साथ भी हुआ ये सब के साथ होता है मेरे बेटे के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए वो जिन्दगी में जो चाहता है उसे वो मिलना चाहिए जो काम वो नहीं जानत उसे वो छोड़ देता है, अभी जो करने गया था, वो उसके लाइक नहीं था, इसलिए उसने वो छोड़ दिया, सब लोग सोचते हैं कि मेरा बेटा क्या करेगा, क्या बनेगा, लेकिन एक दिन वो ज़रूर कुछ न कुछ कर दिखाएगा, ये मुझे पूरा विश्वास है, इन बाप बेटे को समझना बहुत मुश्किल है, इस जनम में तो ये सुधरने वाले हैं नहीं, ये लिजे, देखो बेटी, जानती हूँ मेरा बेटा नालायक है, लेकिन एक बात तो सच है, वो तुम्हें बहुत चाहता है, तुम हमेशा उसके साथ रहोगी, ऐसा मुझ से बाता करो, करो, बेटी, तुम उसे इतना टेंशन क्यों देती हो, वो ठीक से खाना भी नहीं खा पाता है, पसंद और प्यार के बीच में क्या फर्क है, इसी बात को लेकर वो परेशान रहता है, उसके मन की शान्ती के लिए जाकर उसे दो बातें कर लो, जाओ बेटी, क्यों, नहीं आ सकती, यहाँ, आ सकती हो, जाकर उसे बात करो, पहले तो अक्यले पीछे पड़े थे, अब पूरी फामली मेरे पीछे पड़ गई है, अचा, पापा, वोट इस अरे, कुछ नहीं, वेटा, कुछ नहीं, चलो, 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 पापा, मैं मैं पूछ रहे हो लाइफ में क्या बनना चाहते हो तुम services तुम्हारा डालन्स сौ फिजीक फुलीस ऐसा है मुझे पोलिस ऑफसर्स बोहुत पसंद है तुम उसके लिए करो ना करूंगा मैं पोलिस ऑफसर बनीगा रहने दो उसके बाद तो तीन चार दिनों तक मैं उससे नहीं मिली थी और नहीं उसने मिलने की कोशिश की लेकिन मेरे कहने पर उसने जॉब जॉइन कर ली ये सुनकर मुझे शौक लगा उसके काम पर जाने से मैं बहुत कुश्च हो गई और उसके बाद मेरी पूरी लाइफ ही बदल गई प्यार में पढ़ने की वह फीलिंग मुझे बहुत अच्छी लगी ट्रॉपिंग पेकप शौपिंग गिफ्ट्स ऐसे ही पूरा दिन चला जाता था मेरे मूझ से आले भी सुनने के लिए मेरे पीछे पीछे गुमता रहता था और मैं भी जानबूझ कर नहीं कहती थी कुछ भी कहो एक लड़के को पीछे गुमाने में बहुत मज़ा आता है वै उसने तुम्हारे साथ जस्ट 30 मिनट्स पेंड किये मगर उसे जानने के बाद मुझे लगता है कि तुमने अपनी जिंदगी के 30 मिनट्स वेस्ट कर दी है उसके बारे में मैं भी ऐसा ही सोचा करती थी आंकल पर उसके करीब आने के बाद उसके बार में पता चला कि वह अच्छा इंसान होना ही काफी नहीं है जिन्दिगी में और बहुत सारी चीजें महत्त रखती हैं उसमें मुझे ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा जिस्से मुझे वो अग कर रहा और उससे भी स्यादा उस पर भरॉसा है आंकल वह पहले जैसा नहीं रहा तुम्हें पता है, तुम्हें पता है, डूटी जॉइन करने के चौथे दिन ही उसने काम छोड़ दिया, यकिन नहीं हो रहा है तुम्हें, उसके ओफिस जाओ, पता चल जाएगा Excuse me, does Mr. Shri Ranga work here? No, he has left the job. How long back did he quit? Three weeks पहले छोड़ कर गया. Three weeks? Yes. Hey, hi dear, काम आई तुम यहाँ पर? अरे मुझे किसी ने बताई नहीं कि तुम आई हो, वो क्या है न, जहां मैं जॉब कर रहा था, आदमी उसे उदार पैसे मांग रहा था, यह प्राइविट जॉब ऐसे ही होता है, एक दम खून चूस लेते हैं, आज मैं बहुत बिजी था यह नो, बस करो, और कितने दिनों आदमी सुब़ छे बज़े उठे तो समझ में आता है, लेकिन जिसको काम पर नहीं जाना, अगर उसको छे बज़े उठना पड़े तो नर्की है न, अगर तुम्हें पसंद नहीं था, तो मेरे कहरे पर यह जॉब करने की क्या ज़रूरत थी तुम्हें, यह तुमारी करने के लायक ही नहीं हो, अंकर ठीक कहते हैं, तुम जैसा इंसान सिंदगी में कभी नहीं बदल सकता, मैं ही यह बात समझ नहीं पाई, और तुम पर भरोसा कर बैठी, ओहो, प्रावलम तुम्हारे अंकल की है, चलो उनसे बात करते हैं, जाओ, मेरा बॉइफ्रिन क्या करत लाइफ में लोग अपनी पसंद का काम करते हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे मशीन की तरह काम करना बिल्कुल पसंद नहीं, मेरे हर काम में चैलेंज रहना चाहिए, किक रहनी चाहिए, कोई मुझे मुझे लाग रुपे पगार दे, और कहें कि मैं कम्पीटर पर बै तुम मेरी बात सुनों कि मिंटल हो जागी, मुझे चुना मत, तुम दोके बाद इंसान हो, तुम्हारी बात मैं आकर मैं प्यार कर बैठी, मेरी ही गलती है, जो तुम्हें समझ नहीं पार, पागल की तरह बात मत करो, क्यों खुद को दोशी ठहरा रही हो तुम, मैंने प्य नियात में खुशी से जीन के लिए, लगने के लिए नहीं, पैयार के थैने प्यार, पैकार का प्यार, पैकार का प्यार, बहुत तिन यह कभी नहीं सोचा था लोग एक होने के लिए ये बात कहते हैं पर आज मैं अलग होने के लिए कह रही हूँ अपर मैं तुम्हें देखना भी नहीं चाहती और उसके बाद मलेशिया मुझे एक साल हो गया मैं उसके बाद उससे कभी नहीं मिली वो अभी भी खुद को ही साहीं समझता है पर गलत है ना हां या मुझे भी इस तरह के लड़के से प्यार करती है नो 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 तुम्हें बताना चाहती थी इसलिए बताया यहां आने से पहले मुझे शादी में इंटरस्ट नहीं था लेकिन अभी मेरी सोच बदल रही है तुम्हारा इस तरह से बातें करना मुझे बहुत पसंद आया यह जस्लाइक मी तुमसे सिर्फ तुम्हारे शहर में ही नहीं रहते तुम्हारे सिंदगी में भी कोई अया था क्या आपको आपकी कहानी में किसी से प्यार हुआ है मगर मेरी कहानी में मैं उस क्यारेक्ट्र से नफरत करता हूं हां इंडिया में मोस सेक्सेस ول determine मैंने बहुत सारे केस सॉल्व करके बहुत सारे क्रिमिनल्स को रास्ते से हटा दिया। डिपार्टमेंट में कोई भी नया जॉइन करता है तो उन्हें मेरे काम की और मेरी सिंसियारिटी की मिसाले भी जाती है। चोरों से लेकर माफिया तक बिल्दों से लेकर टेररिस तक सब का ख्योल खत्म कर दिया था। मगर अभी भी एक चोर ने मुझे डिस्टरब रहा है। एक नहीं, दो नहीं, पूरी 14 चोर्मन की एक सौपचास करोल रुपए लूटे हैं। उसका केस गवर्नमेंट में मेरे हाथ को सबाती है। वो ये क्यूं कर रहा है? पता नहीं। कहां रहता है? पता नहीं। वो कैसा दिखता है? वो भी किसी को बताती है। आखिर वो चोर है कौन? आज तक वो किसी को दिखा नहीं और वो पूरे स्टेट में लूट कर तबाही मचा रहा है। इस राज्य का ग्रेहमंत्री हूँ मैं, इसलिए मैं तुम्हें फुल पावर देता हूँ। उसे गिरफतार कर इस फाइल को प्लोस करो। और पहली चोरी हुई जुलाइग में पाँच को हुई। इक्वेशन इस वरी क्लियर सर। कोई डॉक्टर फेमस है ऐसा पेपर में आर्टिकल आया, तो नेक्स दे उसके घर में चोरी होती है। लॉयर के बारे में टीवी में प्रोग्राम आया उसी दिन उसके घर में भी चोरी हुई। मंत्री लोगों ने जब कभी भी उसके बारे में बयान दिया, तो उनके घर में भी चोरी हुई है। मेरा अंदाजा अगर सही है, तो उसका नेक्स टागेट यहीं कहीं है। कौन है वो? वो आप हो। मैं, यह कैसे कह सकते हो तुम। आज सुबह ही आपने टीवी पर उसके बारे में इंटर्व्यू दिया है। तो तुम्हारा अंदाजा सही होगा, यह कैसे हो सकता है, प्रूफ करो। मेरा अंदाजा कभी गलत नहीं होता। करते हैं तुम्हारा अंदाजा अंदाजाए नहीं होता है। यह सुपर रंगाहा हाई पार्टनर मैं जानता था तू मुझे फोन करेगा पार्टनर अब कौन है तेरा पार्टनर? तू ही है मेरा पार्टनर अर्ख तूने चोरी में मेरे विदिद वें तो बाईद सीने उतार दी होती मैंने उस गोली को जान बूज स कर तेरे हाथँ पर नहीं चलाई होती क्या बात है पाटनर अक्चुली तुझे मेरे बारे में कुछ पता नहीं है एए ए चोरी करना तेरा प्रोफेशन नहीं है तू तो ये मज़े के लिए कर रहा है क्यूंकि किसी को चैलेंज देना तुझे पसंद है ना कुछ नहीं बोलना पाटनर नहीं बोल तेरी बाड़ी मेरा मार सह नहीं पाएगी किसी पीठी बात मत कर कुछ नहीं बोलना नहीं एए ए ए तेरी बातों में मुझे ओवर कॉंफिडनस नजार आ रहा है तुझे कोई पकड़ भी नहीं पाएगा ये सोचना भी मैरे पाटनर ये तो मेरा स्टाइल है तूझ नहीं बात बोलना। अगर मेरा अंदाजा सही है, तो तू यहीं कहीं आसपास है। तू मुझे देख कर ही बात कर रहे। येस येस पॉफेक्ट अंदाजा लगा है तूने सूपाँ ये पहली बाड तूने नहीं बात की, तू मेरा एकदम करक्त पाटनर है मगर एक बात हमेशा याद रखना पाटनर तू मेरे कितने भी पास रहे लेकिन मुझे कभी पकड नहीं पाएगा ए तू मुझे बहुत परेशान कर रहा है तुझे अरेस्ट किये बिना मुझे चैन नहीं मिलेगा केसे करेगा पार्टनर मैं किस तरह रहता हूं तुझे पता है throw मैं कहारत हूं फटा कल में किसके घर पर चोरी करूंगा पता है नहीं पता और मैं कैसा दिखता हूं यह पता नहीं पता loser i वाव इंट्रीस्टिंग गाई नॉट एनिमर्ड वाई तुम तुम्हारी स्टॉरी वाने कैरेक्टर से मिलना नहीं चाहती हो लेकिन मैं मेरी स्टॉरी के कैरेक्टर को मिलने के लिए बेकरार हूँ मलेशिया आने का मेरा एक ही मकसद है उसे अरेस्ट कर ला क्या हां मुझे पता है उसे पकड़ना इतना आसान नहीं है मगर मेरे पास एक क्लू है लूजर लूजर यही है उसका दिया हुआ क्लू ये क्लू डिकोड करने के लिए मुझे दो दिन लगे लूजर को उल्टा करके पढ़ोगे तो R3507 होता है ये सिर्फ एक कोड़ वर्ड नहीं है जिस फ्लाइट से वो मलेशिया आया उस फ्लाइट का नंबर है अब वो मलेशिया में ही है इस बार मेरे हाथों से उसका बचना नामुम्किन है उसकी परचाई को भी मैं पहचानूगा एक्सक्यूज में प्लीज यह आट इस आपको पता है नहीं आपको पता है मुझे भी नहीं पता है वन टू प्री नाव विल दे गेम स्टार्ट दीदी दी कुम्राचुलेशन्स नेक्स्ट विक तुम्हारे इंगेजमेंट फिक्स हो गई है अरे वो छोड़ देखकर भी अंजान जैसे चला गया कॉन और कॉन वो किकू रंगा किकू रंगा यहां आया है यह संकर तू इतनी एक्साइटेड क्यों हो रही है वो फिर से मेरी लाइफ बरबाद करने आया है वो वही तो है ना आई मीन कोई और तो नहीं चाहां कोई और नहीं हो सकता नहीं बट वाट अवट इस हम Mr. Sriranga, we got complete information from Indian government I will give you full support from my department to catch the criminal Thank you Mr. Kumar You're welcome Anything else? I need some journalists Mr. Rangnath, what's your inspiration behind becoming a police officer? Justice delayed is justice denied and I believe in instant justice That's my inspiration Reason for visiting Malaysia I'm here for my partner Did you find him? Definitely he'll get me I'll take it from him Any failure so far? I don't know the meaning of failure so far But I'm not a loser I'm not a loser Hi partner Ranga, Sri Ranga Paper में interview एकदम मस्द दिया तुने What a photo is a निक फैस अच्छा मैंने सोचा था कि तु यहाँ शादी करने के लिए आया है लेकिन तू तो मेरा दिया हुआ कोड loser break करके मुझे पकड़ने आया है न That's off, super urgently तुमरी टुझे मिलकर मैं तुछे हाथ मिलाना चाता मिलाएगा क्याboy तुछ ऐतम मिलाऊंगा तब तेरे हाथ में हाथ कड़ी होगी यह बात याद मैं तुक आप round तूम्हीJust अगर तुन्हें हात मैं भी हाथ मिलाऊंगाSí को तेरा लास्ट चांस है तब मुझे पकड़ सके तो पकड़ ले नहीं तो उसके बाद अपने पाओं सर पर रखेगा फिर भी मुझे नहीं पकड़ पाएगा फेपर में मैंने जो न्यूस दी थी उसे पढ़कर तू मुझे कॉल करेगा यह मैं जानता था अब तू फस गया है मैं आप लुजर यू आप लुजर यू आप लुजर सुपर किक दिया पात्नर है दो शूट रिट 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 कमान वाला है रिट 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 जोजए हैं, kadar خंद difficim लिए हैं तीधी तुमी इतने उधास क्यों हो मज़े कुछ समझ can नहीं हो रहे है हजयए हजए हजए किक दीह उह यह इंडिया से आया हुआ एक स्पेशल केस है सर पर ज्यादा चोट लगने की वज़ह से ब्लड क्लॉट हुआ है पेशेंट है उससे अब्सवेशन में रखा गया है तुम सब को उसकी बहुत कैरफुली देख भाल करनी है ली साइलेंट कर रहा है अगर तुम लोग जवाब नहीं दोगे तुम्हारी उतार कर में उस पर टैटो बन वा दूदुन कर रहा है और मेरे पेशन को किसी नहीं देखा मुझे टेंशन हो रही है अगर मैं अपने पेशन से नहीं मिला तो मुझे घुसा आ जाएगा और जब जाए गए मेरा बढ़ जाए गए गए का गए यह प्रोब्लम ज़स्ट मैं पेशन्त हाइड हाइड हम यू फाइन के सबहुंआ करें तरह बात कर रहे हैं कि अभी इस की बात कर रहे थे यह वह सब्सक्राइब बन कर रहे हैं वहीं थो आफि pace dr. Gohly आफ आफ आफका जूदीडक्टर uh फर दॉक्त्र नूदीजू मजी दॉक्तर संब तो दीन जान रवय उपिषतर ने किस त्रीटमेंट करता थो और ने तामने राट थी वहरू आफका तक तक अन्य जोडीडिजीजीटर इस वाप्डिल इस पता इस्टा पूल गूंलीया तो ठोल आप दूंते गिर माट डूंते हैं क्वापन ऐसुटरर्णियों को और अभर वापन यथ कर दाएग आप वह अधर Babac यह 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 वा तो क्या सूज़ै हो यह कभी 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 जब एम Now आयाय यह goat I a od mé drive यह जो स्कंदो chilना ना कि क पाउत हूए हुई आधिरा नंते आधिरा वन इवा में Read मेंचें़ तंदो कि दोक्त रहुणिए हुझ अफ्ञा पेश्चेंट तो डॉब्ट्र तुम पेश्ट दुम बदसे कनी इ lot yes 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 you are right yeah take my skull yes this is my skull and this is my liver and kidney totally water service in the station this is my doctor what is happening in this hospital I am Dr. Goliv what do you want beautiful lady what happened to that patient you talking about that patient wait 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 you see चोटा दिमाग एकदम उड़ गया है, बड़ा दिमाग, वह खराब हो गया है, टुकली द ब्रेन इस ड्राइ क्लीन, अब उसे पुराना कभी कुछ भी आद ही आएगा, क्यों नहीं याद आएगा, अभी उसने मुझे मरा तो मुझे सब याद आगया, ऐसे ही उसे, दे और न सब्सक्राइब का दिमाग घुटनों में होता है, बिल्कुल डेफरेंट, क्या हुआ, इतनी टेंशन क्यों ले रही हो, ची ची ऐसा कुछ नहीं है, केक करके उड़ता रहता था ना, इसे लिए उसका दिमाग बिल्कुल खालिया हो गया है, अब मुझे रिलाक्स लग रहा ह वो मुझे दिस्टर्ब करेगा, इस बात की बहुत टेंशन थी, अब जाकर मुझे रिलीफ मिला, वो नहीं चाहिए, तो उसका दिया हुआ गिफ्ट क्यों चाहिए, नहीं चाहिए, जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे भी ज्यादा इंटलिजेंट ब्यूटी हो तुम क्यों मेरी बात मानोगी, प्लान सी फ्लॉप हो तो प्लान बी रेडी है, वट इस प्लान बी पेशन्ट, वाँ बैंच पजार, इसका मतलब ये मेमोरी लॉज सब भूल जाना कोई बीमारी नहीं है, वब भूल कर खुशी से रहना ये है राज्यों, अचुतों, ये जंगली बिली है क्या, बुरी तरह से काट खाया बॉपरे, बच क्या, दीदी, क्या हुआ था ऐसे क्यों मार रही थी उसे, मार रही थी, उसे तो जान से मार रादी में आज, क्या कह रहा था वो, सब भूल गया, तो उसकी लाइफ अच्छी हो गई, प्यार करने से पहल मार दियाना, चोड़ दो उसे, उसे ऐसे नहीं चोड़ूँगी मैं, उसके सामने ही श्री रंगा से शादी करूँगी मैं, और यही सोच सोचकर वो धीरे धीरे मरता रहेगा, देदी अगर घर में पता चल गया तो, मैं तो नहीं बताऊंगी, और तो भी नहीं बताएगी, अब उसे उसकी लाइफ की असली खिक मैं दूंगी, गेम स्टार्ट्स नाव, बच्चे लोग शादी के लिए मान गए, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, जिन्दगी में इतना कुछ कमाया है, लेकिन आज जितनी खुशी मिली है, उतनी कभी नहीं मिली थी, इसके तो यहीं सेटल हो गया है, कहां है वो, मत करना, पच्चता होगे, बाहर के दिश में भी आके तुने मुझे परिशान करना नहीं चोड़ा, कात के रख दूंगा, अपना मुझ बंद रहा, आम राज, प्रकाश राज, बहुत बढ़िया है, अरे तुम, पापा, आओ आओ ब मती कहा है, दिख नहीं रहे यहां पर, पापा, उन्हें छोड़कर मैं कैसे आ सकती हूँ, आप ज़रा देखिए, तो आप ही है, मैं पहचान नहीं पाया, नमस्ते, क्यों जीजा जी, लेट कैसे होगे, पिछले एक साल से आप यहीं पर हैं, मैंने एक मडर अटेम्ट किया इंडिया के पुलिस इंस्पेक्टर के कार के नीचे एक बॉंब रख दिया जो फट गया, एक लड़का और लड़की के कारन ये सब हुआ था, अगर पकड़ा जाता तो पुलिस वाला मेरा बैंड बजा देता, इसलिए यहां सेटल हो गया, क्या हो आप लोगे थे खामोश इंडिया मैं इसी लड़के के साथ प्यार किया था, अगर मेरे ससूर को पता चल गया तो मुझे एरो प्लेन में चला के धक्का देदेगा उसके बाद इंस्प्टर ये क्या, वहां उन दोनों ने प्यार किया, यहां यह दोनों शादी करने वाले हां वो इतना सीधा नहीं ह यह एड्रेस बता सकते हैं प्लीज, यह ही है आपका नाम, आपका नाम राज, परकाश राज, कब आता हूं मुझे खुदी पतानी चलता, थांक यू, यह तो मुझे पहचानी नी पाया, अब इसमें क्या काम है, आइम गजनी, कब क्या करता हूं मुझे पतानी होता, अब है आपका मज़ए, है रंगा, है है रंगा, मैंने है तुम्हे अवाज दी ती, छलाव भाज़ी भाज़ी पाप यह फ्रेंड है, इंडिया से आया है श्री रंगा खुरी रंगा, धास्ता, यह ही प्हुपल गज़़ी पनाओंगा, मगर हात नहीं मिलाओंगा, अगर तु ह तो मैं भी मिलाँगा पार्टनर बेचारा इसकी यादाश चली गई है ट्रीट्मेंट के लिए आया हुआ है आधसे हमारे साथ ही रहेगा ओके बापा ओके हम सॉरी सॉरी क्यों सर वो जो डबा वाली पास्टेंस है उसको भूल कर प्रसेंटेंस में एकदम खुश हूँ क्या है तुम पाकल हो गई हो क्या उससे लाकर अपने घर में रखोगी क्या प्लान है तुम्हारा मेरा बताता हूं अबे हुले कौन है तु राज हलवा राज इंदिया में मेरे साथ प्यार का नातक करके यहां मेरे पुलिस जीजा को चॉकलेट खिला रही है हाँ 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 पुराना सब कुछ बूल क्या लगता है ब्लैंक हो गया है इसनी वह मुझे पहचार नहीं पाया अब एक कीको अब देख दर सब क्या करता हूं दे गेम स्टार्ट्स ना अब यह किको तु पुराना सब कुछ भूल गया है ना अब मैं तुझे देता हूं किक यह साफ है यह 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 कुंडा हेलो क्या है प्रिकाश नहीं जगह ना नीद नहीं आ रही है सच्छी कहूं तो मुझे भी अकेले में बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है आजा बागल में आजा थोड़ी गर्माट रहेगी आपको कोई तकलीफ तो नहीं होगी ना प्रॉबलम थैंक्यू थैंक्यू थैंक् में कपड़ पहलें तो पर मुझे नहीं आते आपकाश मलेशया में ठंड भाहत रहती है तो पास आजाएगा तो थोड़ी गर्माहत आजाएगी अरण देवी कंका देवी अब आपी लोग मुझे बचाओ मुझे बचाओ कर रात को तुम ने उसे स्वर्ट दिखाया क्या त सब्सक्राइब क्या अब मुझे परेशान करता है तुमसे कुछ नहीं होने वाला अब मैं अपने स्टाइल से हानल करूंगे आपको कैसे बूल सकता हूं उसे पहचाना मुझे नहीं पहचाना तुने बोला फ्रिंस फ्रिंस तो मेरी साथ चलो ना कहा चले बताती हूं चलो ना इसे तो रात में मैंने वह समझा था यह तो दिन में भी वह है सचका हूं तो हम दोनों सर्फ फ्रेंड्स नहीं है हम लवर्स है हो ही नहीं सकता मैं नहीं मानता मानना बड़ेगा वह कैसे पूरा पूरा बता दो ना और तब ऐसा हुआ कि तब क्या हुआ हुआ सब भूल गया था मैं यही समझीजी न तुम लेकिन मुझे सब कुछ याद है कहां तक याद आया इसने यहां तक बताया वहां तक मुझे याद है अरे कंटीनिव कहां पोरो दीदी है याद आ रहा है याद आ रहा है इसने में वह दिखने में पतला पेट निकल आवाँ गंग्राले बाले उसके कौन है वह यहाद क्यों नहीं आ रहा है वह न आपका नाम क्या है हल्वा कहां जा रहे हो तुम से बचने के लिए लेकिन तू हल्वा के जैसा नहीं है हल्वा वो हल्वा तेरे जैसा दिखता है काई बे वो बाइक मुझे पागल से क्यों प्यार किया है पता नहीं पर मैं उससे बहुत नाराज हूं और वो जो कुछ भी कहता था उसमें कुछ नया नया सा लगता था और उसकी किक मुझे भूंशिआ लगती थी एक बात बता क्या सच पे तुम ने उससे इतना पैयार किया था यह सुनने में बहुत मजा रहा हुन हो आपको उन्से और अर कियो सब्सक्राण है तुम्हां यू? सब्सक्राड़ होने कि तुम्हें ।म्हुकर मुझे सुनाई वो कितनी सच और कितनी जूट मुझे नहीं पता लेकिन उसके अंदर तुम्हारा जो कैरेक्टर है ना सुपर है वागए एक दम सूपर है कि यह कैसा टूस्त देकर चला गया आपने बिल्कुल सही का था सर वैसे ब्रेसलेट बैंगलूरू जूलरी शॉप से दो लोग उने परचेस किये वह परचेस करने वाले डो लोग कौन है मुझे उनकी पूरी डीटेल्स बेजो एक डीजीपी सामने परचेस की है और दूसरा आजका यहां हुआ जया सकता है ना मलेश्या करने की बारे जरूरत ही मुझे काम कर आता है तुम उसे सुना देती हो अब जब वो sincerely काम कर रहा है तो उसे करने दो ना स्वाती जी है क्या स्वाती? हाँ माफ किजे इस नाम का यहां कोई नहीं रहता ये लड़की कौन है ये लड़की? इन्होंने एड्रिस यहीं का दिया है देखिए हम लोग इस घर में साथ साल से हैं इस लड़की को इस घर में ही क्या इस एरिया में भी कभी नहीं देखा है मैंने उस लड़की को नहीं जानती हो ऐसा क्यों बोला तुमने? तो क्या? वो मेरे बेटे को छोड़ कर चली गई मेरे बेटे के साथ हमेशा रहूंगी ऐसा प्रामिस क्या था उसने एसी लड़के के बारे में मैं क्यों बताऊं नाम भी ठीक से नहीं पता है किस लिए ढूंड रहे हैं क्या पता एक मिनिट्ट लिसन तो मी पहले मेरी बात तो सुनों लेको मुझे वह बक्वासा फ्लैश बैक नहीं चाहिए मैं इस समय प्रेजेंट में बहुत खुश हूँ एक दम खुश हूँ आई लाव यू लाव यू क्या चल रहा है यहां पर मैं बचाती हूं यह लड़का मेरी बात का फिकी नहीं सुनता है मुझे देख के ऐसा लग रहा है कि वह जानबुछ के ना तक कर रहा है वह था यहां था यहीं तो हो तो यहां नहीं हूं दूसरी जगह हूं तो यहां हूं ऐसा लग रहा है अरे जल्दी कुछ करो हल्बा प्लीज अगर तु मर्द तो यह कपड़ा ठाक है मुझे मांगे दख अब कभीने तुछ में मेरा चेहरा देखने की ताकत है क्या मेरे लाल तुछे कौन डरता है हलवा तो तेरी आदास्त नहीं गई नहीं मुझे सब याद है यह सब कुछ उस रलकी को बता थे था था तू ने बीवी को जान से माने का प्लान मनाया पुलिस इंस्पेक्टर की कार में नस प्लान लाइशा अपर्ट पे मलेशा देख यह सारे का सारा रेकॉर्ड मेरे पास में यह जा बता देना जहाए मैं अभी सद चल रहा है वो गयम मैजो मैं आपाट ताम सेंटर नवोग है तो रहे है फल्पना की संप्या अ भी आप डिवला क्वार करें है कि अज्यां फह अब पेसेंट कि मैं मोर्ष का क्षिंट अचानक त्रह च्राण क्षें च्लीबेट तर्फ थातें क्यों बारा था से मेमोरी लोस कितनी बार बहुँ कितनी बार बोलू कि मेरा चैन करणा यहां दो अदो साल पहले क्या हुआ था उसमें दो सबस्क्राइब नथा यह था यह थे तुम्हें पता चल गया है लेकिन यह बात उसे पता नहीं तो भी यह बारा घ्ला मेरा भी यह तो कुछ मुझे पता चल गया क्या चल गया है ऐसे पुरानी सारी बात है याद आगी है उसकी याद दास के बारे में चोड़ो मुझे तो अपना पूरा फ्यूचर याद आने लगा है उसे पंगा मत लो हाँ वो मूह में कबड़ा डाल के मारेगा बारेगा क्या अब्सका अब को कद zaras well mile मेरेसाथ िगेम खेल रहे हो जहने हो कि केम अंव लोग नहीं आध थे किया अब होग घ्लांद माग खाब हो गया चली यह से जहें सब लोग मुझे ही डाट रहा है अब सब लोग मुझे शिचा तो इस लिए क्या कर रहा ह। है कि तुक पर मेंटल ब pension सbey और किपना बाकी इतेरा घेम मुझे पर्दास ही करना पड़ेगा अभी यह पूरी बारा आने पर तुम्हें इक संपपशुआ को भूंट ह्या थी Szą माना कि वो मलेशिया आया है लेकिन इंडिया में रेगिलरली चोरी करता था अचानक से साइलेंट कैसे हो गया चोरी छोड़ दी क्या और ये डिसेंबर सोला क्या है डिसेंबर की उस तारिक के लिए अभी बहुत दिन बागी है अगर उसने चोरी करना छोड़ दिया है तो फिर ये टागेट क्यों बताया एक्शली उसके चोरी का मकसद क्या है ये पता करना होगा इस बार वो मलेशिया में आखिर किसे लूटने आया होगा अगर वो लूटेगा तो किसी अनराई को ही लूटेगा वो इंडिया से जुड़े लोगों को ही लूटेगा यही वो टेलेफोन बुद्ध है जहां से उसने फोन किया था यानि वो यहीं कहीं रहता है यहीं कहीं आसपास जरूर वो यहीं कहीं रहता कर दिंद कर दो... करते हैं मैंत मुएह करें तूर्ण स्वस्क्राइब कर दो अधिए करें तो दे मुएना श्रीक पुर्ण का श्रीक टेकर कि भी खारीये मुए है। दो छो जो एद एा लो सुच कोई जो एा लो ऑया लो एा लो खज़ एा लो यह लो माझी रा लो ए वे वया लो कि आए लो आए लो ए लो ए लो Stop right there! Stop right there! Don't come forward! Otherwise I'll- अगर तूझेर हमेशा ड्यूटी की पड़ी रहती है क्या? यहां आने के बाद भी उस चोर के बारे में इस सोच रहा है? मुझे यह बता तुं यहाँ लड़की देखने आया है या फिर उस चोर को पकड़ने? अगर तुझे कुछ हो गया होता तो... इतना सिंसियर आफिसर आपको कहां मिलेगा और आप उपर से उसको डांट रहें और इन पर तो हमें गर्व होना चाहिए आपके अंदर जो फायर है आपकी जो परस्नालिटी है अगर आपने उस चोर को पकड़ार उसे टॉर्चर किया तो एक दिन में फड़ जाएगा उसके स अब और इंतजार नहीं करेंगे कल के दिन अच्छा मुहुरत है मैं सोच रहा हूं इंगेजमेंट कली कर देते हैं सौरी बुरा मत मानियागा मेरी एक इंपोर्टेंट बिजनस मीटिंग है एक मैने पहले फिक्स हो गई थी इंगेजमेंट अगले हफते करेंगे अब उसे कैंसिल करवा दीजिए चुप रहो एक तो तुम्हें आधा याद रहता है और आधा नहीं और बखवास करने में आगे हो ठीक है सासूर जी अगले हफते एंगेजमेंट फिक्स कर दीजिए थाइंग यू अरून बेटा मिनिस्टर मीटिंग मेंटिंग इन मलेशिया यह मीटिंग कब फिक्स हुई है पता करो अब हलवा तु यहां बैट कर रहा है तुम कभी कभी कैसा करते हो मुझे समझ में नहीं आता है के लिए मैं क्या करूँ यहां से तु फिर हां हां मैंने ही कहा आपकी कहानी खतम होने से से पहले यहां से भाग जाएए देखो हम दोनों अलग क्यों हुए आज तुम्हें सुनना ही होगा मैं नहीं सुनूंगा यह बहुत इंपोर्टेंट है देखो बार-बार परेशान मत करो हां दो दिन बाद तुम्हारी एंगेजमेंट है जाकर उसकी तयारी करो मतलब चीटिंग की जूड बोला इतनी सी च्छोटी बात के लिए यह तम्हें च्छोटी बात लगती है हकीकत में क्या हुआ था यह सब याद रहता तो एक या याद रहेगा मुझे तुम्हारे कारण में जॉब करने के लिए गया और वो मुझे अच्छा ने लगा तो छोड तुम मुझे आइलव यू सा निया जिए तब मैंने का रहा हुए मेरा दिल तो एक मिनिट के लिए थार बताया है तुम कुछ धारव लाना चाहती है तुम उन्हें भूलना चाहती एक है तुम ने तो पुरानी बात याद तो पर यह सब कैसे याद है तुम्हें परसेंट जूट है तुमने मुझे फिर सब जूट गाना यहीं एक सच है यहीं है तुम्हारी मेंड़ी एक दम सूपर है तुम कुछ भी नहीं बुली सब याद है तुम्हें देखकर तो अब मुझे प्यार के नाम से भी नफ्रत होने लगी है आई हेट यू आई हेट यू तुम यह एक्टिंग कर रही हो ना मुझे दिल में रखकर किसी और से शादी कर रही हो यह आक्टिंग नहीं है क्या मैं तुम्हें बूलने की आक्टिंग कर रहा हूं और तुम मुझे अपने दिल में रखकर भूलने जैसी आक्टिंग कर रही हो ना क्या फरक है इसमें तुम्हारे साथ जितना वक्त बिताया मैंने वही बहुत है मेरे लिए तुम अलग होने के बारे में सूच रही हो ना जो याद रखना चाहिए उसे भूल रही हो तुम अपने आपको धूखा दे रही हो पापा आप से मुझे कुछ अर्जन बात करनी है एक इंपोर्टेंट मेटिंग में हो अब कल युबाए पापा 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 लेसन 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 हलो सर, मिनिस्टर का मलेशिया का प्रोग्राम पिछले मेने ही कन्फर्म हुआ है सर वो इंडियन गौर्मेंट के ओफिशल टूर पर गए हैं सर सम्ठिंग इस रॉंग उसने मुझे क्लू दिया था मलेशिया फ्लाइट नंबर मिनिस्टर्स की मीटिंग फिक्स हुई है वो भी मलेशिया में अगर ऐसा है तो उसे मिनिस्टर्स की मीटिंग के बारे में पहले से पता होगा इन लोगों के प्रोग्राम का और उसके प्लैन का ज़रूर कोई नो कोई कनेक्शन है मलेशिया में मिनिस्टर्स का क्या काम है? कहीं वो कोई अनोफिशिल काम तो नहीं कर रहे हैं? मिस्टर बनर जी, सर, आपको पता नहीं है कि देश की कितनी इंडस्ट्रीज को बरबाद करके और ना जाने कितने कॉंट्रेक्टर्स से कमीशल ले करके, सरकारी जमीनों का डी नोटिफिकेशन करके, गरीब लोगों के हक छीन कर, ये तीन सो करोड रुपे कितनी मुश्किल से कमाएं? अब इन रुपेओं को मुझे डॉलर में बनाना है, जिसके लिए मुझे बहुत ज्यादा चिनता है इस वक्त मलेशिया में जो स्टार होटल बनाया जा रहा है, उसका जो शेयर है, उसमें अटज़स्ट हो जाएगा, सर लगता है यहाँ कोई बहुत बड़ी डील होने वाली है, और इसलिए वो यहाँ आया है इतने दिनों से अगर वो यहाँ आया है, तो उसने कोई न कोई प्लैन जरूर मनाया होगा वो कोई न कोई गेम जरूर खेलेगा, मिनिस्टर्स और ससुर जी की भी कोई लिंक जरूर है यानि वो उनके आसपास ही रहेगा, वैसे अभी उनके साथ नया कौन शावल होगा वो नहीं हो सकता, कहीं कोई कड़ी मिस हो रही है हाई पार्टनर, उसके करेक्ट पार्टनर आप ही है सर, हाँ रंगा, श्री रंगा यह मेरा फ्रेंड है, इंदिया से आए, श्री रंगा अगर तू हाथ मिलाएगा तो मैं भी मिलाऊँगा पार्टनर पार्टनर, बार्टनर, बार्टनर, पार्टनर, श्री रंगा वे प्री कोशके हैं वह बसा रहीं, वे भी प्री havी कोशके हैं वे प्री प्री वे बूल बढस्य कोशको आहां है प्र charter 5 बाई भाई और पार्टनर इन क्राइम चोर है तू हाँ मेरे लिए पैसा सब कुछ है हाँ यहाँ विघ व स्क्राब पार्टन बार्टन अँ कि टेरागं कि जाम कि एक जार भाल रहे हैं विडर गलिष कि रगा को movement कि खारे लॉपा कि याह द दो अबना है आफाई दोग पूमची तेमी लिए नचता देमी देड़ें। कि अवच्अन धनी गश्वारा दोगड़ें। कि अवच्फा से दीन लो एक अवच्चा दो फिर दोगित अवचें। अवच्चा है छोगज्चाउ भू़ें। प्रिटे झाल आँ अजम आएारी सोफिये दो एकामा ते वकामान आए दिझ अजया शबाए्टतारा आपते हैं कि अजरे टेदें आए तेम सेहे देडि़ देडिक आएाला आएाल देडिक अजर आएार अर जाए आएाला कि अज़ ऑसतार अजऱ् एक हैं हाँ मेरा बेटा चोर है चिक के लिए चोर बना मैं विठ्थल मेरी बीवी सपना मेरी एक बीटी भी है मैं एक प्राइवेट कंपनी में काम करता हूँ मैंने की दस हजार सेलरी सुबा आट बजे टिफिल लेकर बच्ची को इस्कूल छोड़कर भाग भाग कर मैं बस पकड़ता हूँ और ऑफिस पहुचता हूँ शाम को घर लौटने के बाद अपनी बच्ची के साथ कुछ देर खेलता हूँ कभी कभी टाइम मिला तो फैमली के साथ फिल्म देखने चला जाता हूँ फिर मेरे पास जो पैसे बच्चते हैं उसी में हम अपनी खुशी ढूणते रहते हैं यही है हमारी बेटी ही हमारे लिए सब नहीं थी जो अगवार ने दिया था उसी में खुश थे हम मगर कि माज़ जब बच्ची की बीमारी के बारे में डॉक्टर ने हमें बताया तो हमें कुछ समझ नहीं आया बस इतना समझ में आया कि ट्रीटमेंट के लिए बहुत खर्च होगा और ट्रीटमेंट जल्दी से शु और हम हमारी बच्ची को खो देंगे आज मेरी बच्ची अपने बीमारी के साथ लड़ रही है और हम लोग पैसों के लिए लड़ रहे हैं अभी तक जो कुछ भी बचा कर रखा था इनीशल ट्रीटमेंट में ही खर्च हो चुका है हाला तब हमारे हाथ में नहीं है हमारे प रास्ता नहीं था उसे अपनी आखों के सामने हम बरता हुआ नहीं देख सकते थे इसलिए उसे अनाथ आश्ट्र में चोड़ कर हमने फैसला किया कि हम स्यूसाइड कर लेंगे हमें गलत मैं समझीगा हमारे पास दूसरे कोई रास्ता नहीं था कर दो किक्कु येलो, तुम्हारे डोनेशन के पैसे किक्कु अंकल मैं मरने वाली हूँ, आपको भी पता चल गया क्या इसलिए आप मुझे यहाँ देखने के लिए आ गए मेरे पापा पैसे लाने के लिए गए है, वो जरूर आएंगे उनके आने के बाद मेरा ओपरेशन हो जाएगा उसके बाद मैं ठीक हो जाओंगी जो भी इजी मिलता है उसमें कीक नहीं होती है, ऐसा आप ही कहते हैं ना अंकल वो भी सही है, मौत इतने आसानी से आएगी तो कीक नहीं रहेगी मुझे डर लग रहा है अंकल तुम चिंता मत करना, वो भगवान तुम्हें बचा लेगा टोनी मेरे साथ खेलना चाहता है लेकिन मुझसे नहीं हो रहा है अंकल अब ये कभी नहीं खेल पाऊंगी अंकल ये बहुत ही सीरियस केस है 24 गंटे में अगर बच्ची का ओपरेशन नहीं किया गया तो इसके बच्चने की चांसे बहुत कम है मैं अल्रेडी इसके पेरेंट्स को बता चुका हूँ आपको भी बता रहा हूँ सुभे तक अगर 20 लाख रुपे नहीं डिपॉजिट किये गए तो बच्ची का ओपरेशन इंपॉसिबल है ठीक है डॉक्टर मैं लेकर आता हूँ अगर आपको हेल्थ मिनिस्टर के पोस्ट से हटा दिया गया है अब मैं आप लोगों से माफी चाहता हूँ क्योंकि मुझे यहां से ज़रा अर्जेंट में जेल के प्रोग्राम में विजिट करना है तुम बोलो क्या हुआ सर आप मंत्री अगर आपने कुछ नहीं किया तो बच्ची नहीं बचेगी देखो तुमने जो प्रॉब्लम बताई मेरी समझ में आ चुका है अब मेरी बात सुनो देखो सरकार इस तरह से हर एक के लिए अपना ख़जाना नहीं लुटा सकती सर इसके लिए कोई तो फंड रहता है ने कि बिलकुल है लेकिन वह हमारे बेनेफिट कि लिए है देखो मैं तुमें काफी दिनों से जानता हूं इसलिए टिम्हें बता रहा हूं सबसे पहले तुमें एक काम करो एक अफ्लिकिशन दे दो जिसे मैं तुरंद फावड करके दो. तो दिनों में क्लियर कराने की कोशिश करता हूं लेकिन तुम जितना मांग रहे हो यह दस लाग बीस लाग नहीं होगा पचास अजार या फिर एक लाग दिलवा सकता हूं मैंनत करके कमाने वालों को एक रुपया किलो चावल देखकर आप आलसी बना रहे हैं सर नौजवानो वोटने डाल सकते हैं आप समझ में आया पापा इस गर को बेचने पर कितना पैसा मेलेगा बैंक वालों को मिलेगा ओ मतलब इस पर लोन है आपके अकाउड में कितना पैसा है पापा दस लाख रुपय है इमिजेटली एक चेक बनाई है लेकिन क्यूं मैं बताता हूं पहले रुपया पनाई तो बनाई है ना थेक है तूने खुद आकर मेरे पैर नहीं पकड़े ना तो दस लाक रुपए क्यों रे तू आकर खुद मेरे पैरों में गिर जाएगा मैंने चैलेंज किया था ना तो फिर बता ऐसे कैसे में पैसे दे दूंगी अरे अरे यह क्या कर रहा है तो बहुत बहुत धनिवाद माझे चलो मैं पुद आसे खर बताओ कर्म बास्थारी सुड़े नमापा झाल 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 क्या हुआ अंकल एक बार हस दो जड़ा थैंक यू अंकल आज टोनी का सपना पूरा हो जाएगा अंकल अब मैं भी टोनी के साथ जम कर खेल सकती हूँ ना डॉक्टर अंकल ने मुझसे कहा किया मैं भी खेल सकती हूँ यह सुनकर टोनी कितना खुश होगा पता है अंकल क्या आपका भी कोई सपना है अपना सपना पूरा करने में कोई कीक नहीं है मगर किसी दूसरे का सपना पूरा किया तो सही कीक है यह सपना प्रुश है है यह स्पना प्रुश है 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 बात्चोन के अंदर भगवान क वात्र। होता है इन सब को देखके यकीन हो जाता है सर इन लोगों में से हर कोई बच्चा किसी न किसी बीमारी से लड़ रहा है सर मगर ये लोग अपना दर्द भूल के हम लोगों में से किसी एक की जान बचने की खुशी और संतोर से इन लोगों के चेहरे खिल गए हैं सर इन में से कई ऐसे बच्चे हैं जिन्हें कोई मेडिसीन दिया तो उनका बचना मुश्किल हो जाएगा सर लेकिन कई ऐसे बच्चे हैं जिन्हें मेडिसीन मिल जाए तो वो बच सकते है सर मगर हमारे पास पैसे नहीं है सर वहां देखिए उसे वो कुछी दिनों का मेहमान है सर और उसे पता भी है फिर भी उसके साथ रहने वाली एक बच्ची बच गई है इस खुशी में वो खुशिया मना रहा है सर हमारे एक आश्रम में जब इतने सारे बच्चे हैं तो सोची इस शहर में इस राज्य में इस देश में कितने लाख बच्चे ऐसे होंगे एक बार सोच के देखिये सर ऐसे सभी बच्चों के लिस्ट मुझे चाहिए है यह तुझे मजाक लग रहा है क्या एक बच्चे का ऑप्रेशन के लिए हमें कितनी परिशानी उठानी पड़ रही है इतने सारे बच्चों की जिम्मेदारी लेकर तु सब के सामने हीरो बनना चाहता है क्या एई यह मैं जनता के लिए नहीं कर रहा हूँ यह मैं अपने लिए कर रहा हूँ ए अदीमो वो जो अंदर बच्ची सोई है न उसके चेरे पर खुशी देख के मुझे कितनी खुशी मिलती पता है उस एक बच्ची के चेरे पर खुशी देख के मुझे कितनी किक मिली इन हजार दर्द देखकर लोगों को खुशी होती है, लेकिन मेरा बेटा दूसरों को खुशी बाट कर खुश होता है, अब तक मैं मेरा बेटा क्या बनेगा, क्या करेगा यही सोचता रहता था, लेकिन उसने चोर बनकर मुझे सर्प्राइस कर दिया, उसके अंदर की इंसानियत बाहर अब उससे देखकर मुझे गर्व होता है, बेटी गर्व, और अकर वो पकड़ा गया तो, वो अपनी जिंदगी में जो चाहता है, बस वो पूरा हो जाए, फिर मुझे कोई फिक्र नहीं, अभी वो कहा है, आंकल, हार गया, हार गया, हार गया, I am a loser, I am a loser, I am a loser, I am a loser, I am a loser my dear partner बॉस हार गया तो दुख में नहीं रहने का सेलिबरेशन करने का मनुष्ट जिस दिन इस सच्चाई को समझेगा उसे कोई नहीं हरा पाएगा सिर्फ एंजॉयमेंट किक पर किक ड्रिंक पर ड्रेंक बॉस तुम्हें भी यह करना ही पड़ेगा बॉस ओके एंजॉय बहुत वो लोग नहीं जानते तुम कौन हो मैं यहां तुम्हें पकड़ने नहीं आया अब तक तुम्हारी स्ट्रेंथ और मेरी वीकनेस दोनों एक ही थे अब तक तुम कौन हो यह मुझे नहीं पता था लेकिन अब पता चल गया है हम दोनों की मन्जिल एक ही है तुम्हें अरेस् तुम्हें इतनी आसानी से नहीं छोड़ने वाला तुम्हें प्रूफ के साथ रेड हैंड़ पकड़ना चाहता हूँ तुम बैठे रहो या खड़े रहो सोए रहो या जागे रहो तुम्हारी हर मूवमेंट के बारे में मुझे पता रहेगा तु चोरी करना तो छोड़ अगर चोरी के बारे में तुने सोच भी लिया न तो तेरे शरीर के एक एक अंध के मैं टुकड़े टुकड़े कर दूँगा गुड़ लग पार्टनर पार्टनर फाइव हंड़ेड क्रोर्स एलेक्शन फ़ंड पार्टी आफिस दो पार ठीक बारा बजे कल ही रेड हेंड़ेड पकड़ना चाहते हो न पकड़ लेना अब लगीना तुझे किक श्रीरंगा या रंगनाथन देख लेंगे मिनिस्टर्स हो या मिले ठीक से चेक किये दिना किसी को अंदर आने मत देना यहाँ आने वाले हर शक्स को अच्छे तरह जेक करें सिक्यूरिटी रूल्स फॉलो करें मैप लेकर आओ मुझे अभी और इसी वक्त मैप देखना है अफिसर इतनी टाइट सिक्यर्टी क्यों पार्टी आफिस में टेररिस्ट अटैक के धंकी आई है फर्मिशन तो मैंने ही दी थी ना देखो ज्यादा मागो गए तो नहीं मिलेगा जितना देने की बात हुई है सिर्फ उतना ही मिलेगा जलो बैट जाओ बैट जाओ सारे पैसे गिन लिए ना मुझे इन पैसों को डिस्टिब्यूट करना है ये पैसे अच्छी तरह से डिस्टिब्यूट हो गए ना तो मेरा सियम बनना पैसम्द हो ऐसा ही होगा जिल जिल जिका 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 जि बुद्ध कम था तुम्हारी बात मान कर सारे पैसे को मैं विदेश में रखाया था पर हुआ क्या हमारी देश का लड़का पहुंच गया और सारा माल समेट कर अमारे मुग का निवाला चीन कर चंपत हो गया हाई पार्टनर मैंने कहा था ना कि तुम्हारी हर मूव्मेंट पर मेरी नजर होगी गुड बॉइ बारा बजने में अभी आधा गंटा और है अगर तु जबान का पक्का है तो चोरी जरूर करेगा तुझे चोरी करते हुए मुझे अपने आँखों से देखना है कम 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 एक पुलिस ऑफिसर को अपने पास बिठा कर चोरी करने में सुपर किक मिलेगी वैसे तुम्हारा प्लान क्या है हाँ जल्दी ही बता दूँगा वैसे बास मेरी वगल में तुम बठे हो तो हम फ्रेंज बन गए ऐसा बिलकुल मत सोचना तुम पुलिस हो और मैं चोर हूँ ए वहां पर पूरे तिन सो पुलिस तैनाद किये हैं समझा तू एक कदम भी आगे नहीं रख पाएगा अगर तू वहां पहुच भी गया ना तो वहां तैनाद सारे पुलिस वाले तुझे गोलियां मार कर तेरा सीरा चल्ली कर देंगे यह सब बलकर आप मुझे टेंशन दे रहे हैं और टेंशन से मुझे सू सारी में कर का आता हूं प्लीज बास चलता हूं बास एए क्या बास मुझे भरोसा नहीं है अगर नहीं तो आप यह मेरे साथ चलो प्लीज बास एक मिंट में आता हूं बहुत जोर के लिए हैं आगे हलो पार्टनर बास कैसा लगा मेरा गिटव पापी जानते हैं दूसरा कोई नी जानता है इसलिए गिटव प्रका बास कमान बास बास आप पर मुझे डाउट आ रहा है इस लड़की के मामले में आप मुझे से रिवेंज ले रहे हैं ना मेरे लिए तू इंपॉर्टन्ट है वो लड़की नहीं मुझे इसी डायलग सुनने का तो इंतजार था कमान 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 आजाओ जाजाओ इस पैसे को देखकर उस चोर की याद आ रही है अरे अपनी बगवास बंकर उस चोर का नाम सुनते ही मेरे दिल की धरकने तेज होने लगती हैं स्वामी जी पैसे गिन भी लिए और पैक भी हो गए अब डिस्ट्रिबूट कर सकते हैं एक बार बारा बज्जा ने दीजिए उसके बाद अमरित घड़ी आएगी तब तक आप इससे समाल कर रखिए उसके बाद आप समालना चाहेंगे भी तो नहीं समाल पाएंगे मेरा मत टुप अभी सिर्फ दो मिनट बचें हैं दो मिनट में पैसे कैसे लूटेगा तो टू मिनट्स यहीं बैठा है तेरे सामने मैं हूं इतनी सारी सिक्योरीटी है कैसे लूटेगा अंदर तेरी कोई सेटिंग है क्या सोलो जो पॉफ़रमंस बास बारा बजे तक तिरे पास टा सबी लोगों को भीज़ दो हलो हलो बैट मैन ल१ाम थैलो बैड मैन मनेस्टर तुम्हारे लिए है ब्रेकिंग निूज। बरब बर 80 सेकंड्स के अंदर अंदर तुम्हारे सामने हो गए कद भुच्चमतकार एक एक्स्टारड़नेरी मैं तुम्हारे सामने आकर तुम्हारे सारे पैसे चुरा ले जाएगा क्योंकि यह है एक पक्की इंट्रिजेंस रेपोर्ट कौन है भे तू? रन्सिपोर्टर फोर्ट अरेपको मोरीं, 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 अरेपको मोरीं जजमान जजमान ज़ी करते हैं ज़ी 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 जो जो टूजा ज़ी ज़ी रुख जाओ एक्सक्योज में यह सब क्या चल रहा है किसी भगवान जैसे इंसान ने अपना नाम भी बताय बिना बीमारी से लड़ने वारे बच्चों के लिए हजारों करोड रुपया दान किया है इसलिए इन बच्चों ने उस इंसान के नाम से यह रैली निकाली है यह बच्चे उसी र हुआ है हुआ है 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 अब हुआ है है ताइट सिक्यूर्टी है पैसे कोई देख भी नहीं सकता और पलक जबकाता ही वह कुछोर हिंदी फिल्मों की तरह आखों में धुल जोक कर पैसे लेकर गाइब हो गया सर वह बगवास बंद करो अपनी अपने आपको पुलिस ऑफिसर कहते हो तुम पर भरोसा किया और तुमने आमें बरबाद कर दिया किसी भिखारी की तरह हाथों में कटोरा पकड़ा दिया हाई पार्टनर हाव यह डिसमबर 16 की बाद मैं तुम्हें नहीं मिलोंगा कहा था ना हाज मेरा जैनिंग डे है बास जो काम मुझे बच्चों के लिए करना चाहिए था वो मैंने कर दिया बहुत ही मस्त किक मिले वह तो ठीक है मगर यह यह मेरी लवर के लिए दरसल वो मुझे पोलिस ऑफिसर के रूप में देखना चाहती थी अब लवर के लिए इतना तो करने ही पड़ता है ना लवर की इच्छा पूरी करने में भी मस्त किक मिलती है बस है तुम उसके साथ का डिसकुशन कर रहे हो इमांदारी से फ पाइल उसे दे दो ऐसा कुछ नहीं है सर मैं इसे अच्छी तरह जानता हूं आपकी सारी जैदाद आप इसके नाम कर दीजिए बहुत अच्छे से संभालेगा तो मैंने इसे यहां बुलाया है ओके तुम चले जाओ पार्टनर इन सब को मैं संभालूंगा आप सब इसके बारे में क्या सोच रहें मैं नहीं जानता लेकिन जहां तक मेरी बात है जब यह ऑफिसर उस चोर को पकड़ कर मेरे सामने लाएगा तभी मेरे दिल को ठंड़क पहुंचेगी और तुम यह काम जरूर करोगे सर आप 101 परसेंट उस चोर को देखना चाहते हो ना सर आपने मुझे देख लिया तो समझे कि उसे भी देख लिया हां तो अभी से आप सब को सूपर किक